हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे Adani energy solution की। अच्छी खासी तेज़ी आई और यहाँ पर जो है वहाँ से मुनाफा वसूली भी आई। अभी इसके अंदर जो है आज ही क्वार्टर थ्री के रिजल्ट है, उसके ऊपर भी हम चर्चा करेंगे। अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। इसके ऊपर हम डेली टेक्निकल चार्ट के ऊपर एनालिसिस करते हैं। आज शाम को क्वार्टर थ्री के रिजल्ट आएंगे, उसके ऊपर भी हम डिटेल में एनालिसिस करेंगे। देखिए क्वार्टर थ्री के रिजल्ट अगर देखें तो मुझे ऐसा लग रहा है कि अच्छे तो आ सकते हैं, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि बाजार की भी जो है एक एक्सपेक्टेशन हो सकती है। मतलब कि अगर बाजार को वो उसकी जो एक्सपेक्टेशन है उससे बेहतर अगर रिजल्ट आते हैं तो जो है एक तेज़ी की संभावना हो सकती है। साथ साथ टेक्निकल चार्ट भी जो है काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। अगर आप यहाँ पर देखेंगे इस ट्रेंड लाइन को, बिल्कुल इस ट्रेंड लाइन की ऊपरी लाइन के आसपास ही जो है आज इसने रजिस्टेंस फेस किया, और भी कुछ वहाँ पर इस लेवल के आसपास है वो भी आप हम देखेंगे कि यहाँ पर क्यों इसने रजिस्टेंस फेस किया और वहाँ से अच्छा खासा एक जो है अभी इसके अंदर एक मुनाफा वसूली आई ग्यारह सौ रुपये के आसपास अभी इसके काम कर रहा है। आगे कहाँ तक जा सकता है वो भी हम देखेंगे। और ये हमारे नए व्यूवर्स के लिए है, हम डेली एक शॉर्ट वीडियो अपलोड करते हैं, वो भी ज़रूर देखा करें। ये इन्फीबीम का शेयर आज इसके अंदर अच्छी खासी तेज़ी थी, और भी ये कई शेयर है इसके अंदर भी तेज़ी आई थी और इसको आप देख सकते हैं। यहाँ पर इन्फीबीम, यहाँ पर आप इसका ओपनिंग प्राइस और हाई प्राइस देख सकते हैं। अभी भी अठारह परसेंट के आसपास की तेज़ी है इसके अंदर। साथ साथ ये यूएफओ मूवीज, इसके अंदर भी अच्छी खासी तेज़ी थी, हालांकि ये थोड़ा सा गैप अप ओपन हुआ था। और भी कुछ शेयर है, अदानी पावर, ये भी गैप अप ओपन हुआ, प्रिसीजन वायर्स, ये भी गैप अप ओपन हुआ इसकी हुई थी। तो दोस्तों ये अच्छ, मतलब कि जो है आप सब्सक्राइब जरूर कर लें हमारे चैनल को, हमारे दूसरे वीडियो भी देखा जरूर करें। देखिए कुछ शेयर के अंदर तुरंत तेज़ी आती है, कुछ के अंदर थोड़ी सी देर लगती है, कुछ के अंदर स्टॉप लॉस भी ट्रिगर होते हैं। आप ट्रेड ले या न ले वो आपकी मर्जी की बात है, लेकिन आप हमारे दूसरे वीडियोस देख सकते हैं, उसके अंदर आपको कुछ नया सीखने को मिल सकता है। तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और शेयर भी ज़रूर करें। चलिए आगे देखते हैं आज के कारोबार की बात। तो यहाँ पर अभी देखें तो ग्यारह बजे के आसपास का अपडेट है, साढ़े पाँच लाख के आसपास की डिलीवरी उठी है, थर्टी फाइव परसेंट के आसपास की, तो ठीक ठाक डिलीवरी यहाँ पर उठी है आज के दिन। और यहाँ पर आगे देखें और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आज के दिन जो इसके क्वार्टर थ्री के रिजल्ट आएंगे, जिनको नहीं पता उनको बता दूं, उनको एनालिसिस करेंगे जब इसके क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आएगा। यहाँ पर अब टेक्निकल चार्ट की बात कर लेते हैं। वन आवर का चार्ट लगाया है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पिछले दिनों में यहाँ पर इसने एक हाई बनाया था, अभी एक राउंडिंग बॉटम जैसा सिचुएशन यहाँ पर बन रहा है, ऐसा लग रहा है। जैसे कि वो ट्रेंड लाइन की हमने बात की, जो आज का हाई बनाया, अगर उसके ऊपर अगर ये निकलता है तो एक अच्छी तेज़ी आने की संभावना रह सकती है। एक शॉर्ट टर्म की बात करें तो ये राउंडिंग बॉटम जैसा सिचुएशन यहाँ पर बन रहा है, ऐसा लग रहा है। साथ साथ वीकली चार्ट के ऊपर जिसने जिनको नहीं पता उनको बता दूं कि यहाँ पर आप देख सकते हैं वीकली चार्ट है, लंबा चार्ट है, एक कप एंड हैंडल जैसा पैटर्न बन रहा है, ऐसा लग रहा है। यहाँ पर इसका ब्रेकआउट साढ़े बारह सौ रुपये के आसपास जो है इसको मिल सकता है। अगर साढ़े बारह सौ को क्रॉस करता है तो इसके अंदर एक अच्छी तेजी आने की संभावना हो सकती है, पंद्रह सौ रुपये तक जाने की इसकी संभावना हो सकती है, ऐसा लग रहा है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं मूविंग एवरेजेस की बात करें, आज का जरा हाई देखिए, मतलब कि एक टेक्निकल चार्ट जो है कितने यूजफुल रह सकते हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं। फिफ्टी वीक का मूविंग एवरेज ग्यारह सौ तीस, ग्यारह सौ इकतीस के आसपास, बिल्कुल वहीं पर आज के दिन जो है इसने यहाँ पर आप देखें तो उसी लेवल के आसपास इसने जो है आज रजिस्ट्रेशन फेस किया अब तक की बात करें तो। उसके बाद एक जो है तीस रुपये के आसपास की इसके अंदर फिलहाल मुनाफा वसूली आई है। और आगे हम देखें जैसे कि दो सौ वीक का मूविंग एवरेज तेरह सौ के आसपास है, वहाँ पर भी इसको एक जो है रजिस्ट्रेशन फेस करना पड़ सकता है अगर तेज़ी आती है तो। साथ साथ साढ़े बारह सौ रुपये का ये जो जोन है वहाँ पर ये क्यों रजिस्टेंस फेस कर रहा है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मंथली चार्ट के ऊपर 50 महीनों का मूविंग एवरेज इसी लेवल के आसपास है, 1240 के आसपास। और आगे हम देखें यहाँ पर तो ये जो मंथली चार्ट के ऊपर ये जो अभी कैंडल बन रही है, अभी दो दिन बाकी है इस महीने के, आज का दिन, कल और परसों, तो दो, मतलब कि अगर देखें तो आज के बाद जो है दो दिन बाकी है। अगर कुछ मतलब कि तेज़ी के साथ मतलब और थोड़ा सा ऊपर ये क्लोजिंग दे तो अच्छा रह सकता है, क्योंकि अभी ये जो कैंडल बन रही है ऐसा लग रहा है कि थोड़ी सी बेरिश कैंडल बन रही है, ऐसा लग रहा है। ज़्यादा नीचे अगर जो है क्लोजिंग ना दे तो ज़्यादा बेहतर रह सकता है, अदरवाइज थोड़ी सी मतलब कि अब देखना बनता है कि कैंडल कैसी बनती है। अगर थोड़ा सा और ऊपर ग्यारह सौ पचास या बारह सौ के आसपास अगर ये क्लोजिंग दे तो अच्छा रह सकता है। और आगे हम देखें डेली चार्ट के ऊपर तो वो हमने रजिस्टेंस देखी, अब यहाँ पर आप सपोर्ट भी देख सकते हैं। पहले की अगर बात करें तो अभी ये 200 दिनों का मूविंग एवरेज, यहाँ पर भी इसने जो है इस लेवल के आसपास अच्छा खासा पहले जो है ये रजिस्टेंस फेस कर रहा था, उसके बाद ऊपर निकला, फिर यहीं पर जो है इस लेवल के आसपास ये इसने सपोर्ट लिया था। अभी यहाँ पर भी ऐसी ही सिचुएशन बन रही है, इसके नीचे आया, फिर ऊपर जाने में थोड़ी सी दिक्कत हो रही थी, आज इसके ऊपर ये अभी आया है तो उसी लेवल के आसपास यहाँ पर इसका आज का लो ज़रा देखिए, उस लेवल के आसपास इसने अभी सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है 200 दिनों के मूविंग एवरेज के। और आज मुझे ऐसा लग रहा है कि इसके ऊपर तो एटलीस्ट ये क्लोजिंग दे सकता है। उसके बाद देखें तो दूसरे सपोर्ट की बात करें तो ये 50 डेज का मूविंग एवरेज भी इसका एक अच्छा सपोर्ट हो सकता है, जो कि इसकी निचली लाइन है। उसी लेवल के आसपास इसने अभी पिछले दिनों में, रिसेंटली दिनों में जो है उसी लेवल के आसपास सपोर्ट लिया था। यहाँ पर डेली चार्ट के ऊपर देखें अब 21 दिन का मूविंग एवरेज लगाया, ये जो है लेवल मुझे काफ़ी इंपॉर्टेंट दिख रहा है, क्योंकि यहाँ पर यहाँ से लेकर यहाँ तक की ये तेज़ी की जो शुरुआत हुई थी, एक अच्छी खासा बाउंस बैक आया था, उसके बाद इसके नीचे अब तक इसने क्लोजिंग नहीं दी थी। यहाँ पर रिसेंटली इसके नीचे ये आया था, यहाँ पर क्लोजिंग दी थी इसके अंदर। आज वापस से जो है इसके ऊपर इस ये गया है और आज भी मुझे ऐसा लग रहा है कि इसके भी ऊपर ये क्लोजिंग दे सकता है। तो अगर इसके ऊपर ये दो तीन दिन टिकता है तो अच्छा रह सकता है। मुझे ऐसा लग रहा है कि फिर जो है स्ट्रेंथ वापस आ सकती है कहीं ना कहीं। एक बार यहाँ पर इसको तोड़ा था, उसके बाद वापस से इंट्राडे में तोड़ा और उसके बाद बाउंस बैक आया था इक्कीस दिन का मूविंग एवरेज को। आज फिर से इसके ऊपर निकला है तो थोड़ी सी यहाँ पर ये अच्छी चीज़ दिख रही है। अब आगे देखें, जैसे कि यहाँ पर भी आप देखें ये इक्कीस दिन का मूविंग एवरेज है, थोड़ा सा जूम करके दे यहाँ पर लगाया है ताकि आपको सबको जो अच्छे से दिखाई दे। यहाँ पर देखें तो अब बुलिंजर बैंड की बात करें तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं इसकी जो मिडल लाइन है उसके ऊपर निकला इंट्राडे में, उसके नीचे वापस आया, तो यहाँ पर भी इसको जो है एक रेजिस्टेंस फेस करना पड़ा। साथ साथ फिबोनाची के रिट्रेसमेंट भी हम देखेंगे, इसी लेवल के आसपास एक रिट्रेसमेंट है, तो वहाँ पर भी जो है इसने एक रेजिस्टेंस फेस किया है इसी लेवल के आसपास। तो ये सपो-, जो सपोर्ट और रेजिस्टेंस होते हैं काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। साथ साथ ये टेक्निकल चार्ट भी जो है काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं, ऐसा मुझे लग रहा है। यहाँ पर अगर देखें एमएसीडी की बात तो एक हल्का सा कर्व लेने की कोशिश की है यहाँ पर आज के दिन, क्योंकि थोड़ी सी तेज़ी है और इसीलिए अगर थोड़ा सा और तेज़ी आती है, जैसे कि ये 1130 आज का जो हाई बनाया उससे भी थोड़ा सा ऊपर अगर 1150 को ये क्रॉस कर देता है और उसके बाद थोड़ी सी और तेज़ी आती है, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि फिर जो है इसके अंदर एक, एक मतलब कि बुलिश क्रॉसओवर होने की एक जो है संभावना रह सकती है। फिर जैसे कि यहाँ पर एक तेज़ी आई थी, ऐसी ही तेज़ी यहाँ पर आने की एक संभावना रह सकती है। लेकिन अगर कुछ लेवल को यह पार कर दे तब अच्छा रह सकता है। जैसे कि यहाँ पर अभी आर एस आई की बात करें तो 52 के आसपास है और यहाँ पर आप फिबोनाची के रिट्रेसमेंट देख सकते हैं।
आज का जो हाई है ज़रा देखिए, इसका 78% के आसपास का जो रिट्रेसमेंट है उसी लेवल के आसपास है। वो हमने मूविंग एवरेजेस भी देखी और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं। और ये जो रिट्रेसमेंट है यहाँ से लेकर यहाँ तक ये जो तेज़ी आई थी उसका रिट्रेसमेंट है फिबोनाची का, इसको आप देख सकते हैं। और यहाँ पर अभी फिलहाल जो है ये इसने रजिस्टेंस फेस किया है और निचला जो ये सब लेवल है यहाँ पर इसको सपोर्ट मिल सकता है। ये नज़दीकी सपोर्ट 1045 के आसपास, उसके बाद 980 के आसपास, वहाँ पर 50% का रिट्रेसमेंट है। तो ये सब आप लेवल को जो है आप नोट करके रख सकते हैं। वहाँ पर मतलब कि ये सपोर्ट और रजिस्टेंस इसको यहाँ पर मिल मिलने की संभावना हो सकती है। और मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर ये 1250 को जो इसने यहाँ पर और यहाँ पर 1250 के आसपास का हाई बनाया था, अगर उसको क्रॉस करता है अच्छे वॉल्यूम के साथ, तब मुझे ऐसा लग रहा है कि ये उसके बाद जो है ये फिबोनाची का रिट्रेसमेंट आप देख सकते हैं 1570 के आसपास का यहाँ पर दिख रहा है, तो ये 1500 तक जाने की इसकी संभावना हो सकती है। लेकिन उसके भी पहले जो है कुछ इसको रजिस्ट्रेशन का सामना भी करना पड़ सकता है। और अब इसके सपोर्ट और रजिस्ट्रेशन की वापस से हम समरी कर लेते हैं। और जैसे कि हमने चर्चा की क्वार्टर थ्री के रिजल्ट जो है वो अच्छे आने की संभावना तो हो सकती है, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे कि हमने चर्चा की कि अगर मार्केट का भी जो है कुछ एक्सपेक्टेशन हो सकता है, अगर मार्केट के एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा बेहतर रिजल्ट आते हैं तब इसके अंदर जो है तेज़ी की संभावना हो सकती है। अभी ग्यारह सौ रुपये के आसपास का जोन है। साथ साथ अगर आप देखें चार्ट के ऊपर अगर, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक ये जो तेज़ी आई थी तो सपोर्ट और रजिस्टेंस जो है वो काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर एक अगर देखिए ये सपोर्ट है, अगर वो एक, एक रजिस्टेंट है, अगर एक रजिस्टेंट को पार करता है तब जो है दूसरे रजिस्टेंट तक जाने की संभावना रह सकती है, और सपोर्ट अगर एक टूटता है तो फिर दूसरे सपोर्ट तक जाने की संभावना रह सकती है, कोई भी शेयर हो, ऐसा मुझे लग रहा है। जैसे कि यहाँ पर अगर आपने देखा होगा कि एक तेज़ी आई, उसके बाद यहाँ पर एक इसने हाई बनाया, फिर थोड़ा सा कंसोलिडेशन हुआ, प्रॉफिट बुकिंग आई और कंसोलिडेशन हुआ, फिर जैसे ही इस हाई को इसने क्रॉस किया फिर जो है वापस एक अच्छी खासी तेज़ी आई इसके अंदर। तो ये जो कंसोलिडेशन है ये थोड़े दिन ही रहा, छोटा कंसोलिडेशन था, और यहाँ पर एक हाई बनाकर जो है अब ये थोड़ा सा लंबा कंसोलिडेशन हुआ है। तो अगर ये 1250 के लेवल को अगर ये पार करता है तो अब इसके अंदर जो है फर्दर तेज़ी आने की संभावना हो सकती है, फिलहाल ऐसा लग रहा है। तो अब इसके सपोर्ट और रजिस्टेंस हम देख लेते हैं। यहाँ पर ग्यारह सौ रुपये के आसपास का प्राइस है, नज़दीकी इसका जो सपोर्ट है वो दिख रहा है एक हज़ार और सत्तर के आसपास का जोन, क्योंकि वहाँ पर है दो सौ दिनों का मूविंग एवरेज। उसके नीचे देखें तो एक हज़ार और पैंतालीस रुपये के आसपास का जोन, उसके नीचे देखें तो एक हज़ार का जोन, और उसके नीचे देखें तो नौ सौ अस्सी, जो कि एक ये पूरी की पूरी रेंज जो है एक अच्छी खासी एक सपोर्ट एरिया इसके लिए बन सकता है। उसके नीचे का सपोर्ट देखिए, ये जो है नज़दीकी सपोर्ट दिख रहे हैं, क्योंकि हम बात कर रहे हैं एक बड़ी रेंज की, तो उसके नीचे जो है 950 से लेकर 900 रुपये के आसपास का जो है वो एक सपोर्ट एरिया बन सकता है। वो तो अगर मतलब कि एक ये जानकारी की बात है, यहाँ पर इस सपोर्ट मतलब कि यहाँ पर एक संभावना की बात है, यहाँ पर इसको सपोर्ट मिल सकते हैं। अब अगर रजिस्टेंस की बात करें, तेज़ी कंटिन्यू रहती है, तो पहला इसका जो रजिस्टेंस एरिया जैसे कि आज का यह हाई बनाया उसी लेवल के आसपास, यानी कि 1130 के आसपास, उसके बाद देखें तो 1160, और उसके बाद देखें तो जैसे कि हमने चर्चा की, एक तो ये 1200 से 1250 का लेवल अगर इसको क्रॉस करता है तो उसके पहले एक छोटा सा रजिस्टेंस, छोटा सा तो नहीं बल्कि बड़ा रजिस्टेंस, मतलब कि ये भी हो सकता है तेरह सौ रुपये के आसपास का जोन, क्योंकि वहाँ पर इस लेवल के आसपास दो सौ वीक का मूविंग एवरेज है।
तो ये अभी जो है इसके रजिस्टेंट एरिया दिख रहे हैं, अगर इस सभी को पार करता है तब जो है पंद्रह सौ तक जाने की इसकी संभावना हो सकती है। तो यहाँ पर हम देखना बनता है कि क्वार्टर थ्री के रिजल्ट कैसे आते हैं, उसके ऊपर बाजार का रिएक्शन क्या रहता है, और इसके ऊपर हम डिटेल में चर्चा करेंगे कि कितना इसका मुनाफा मतलब कि और आय और मुनाफा कितना रहा। शाम को इसके रिजल्ट जब आएंगे, मुझे ऐसा लग रहा है कि शाम को इसके रिजल्ट आ सकते हैं, या फिर बाजार चालू हो तब आते हैं रिजल्ट, या फिर बाजार बंद होने के बाद आते हैं, वो देखना बनता है। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है, जानकारी अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें, शेयर भी ज़रूर करें और दूसरे वीडियो हमारा आप ज़रूर देखा करें और सब्सक्राइब कर लें हमारे चैनल को। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पस के लिए बनाया है, मेरी तरफ से कोई भी बाय सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.